आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Cefixime tablet के बारे में, जो कि एक प्रकार की antibiotic होती है, जो कि tablet, सिरप, सस्पेंशन, कैप्सूल और डिस्पर्सिबल tablet के फॉर्म में आती है। इसका ज़्यादातर यूज़ tablet व डिस्पर्सिबल tablet के फॉर्म में होता है। यह एक प्रकार की third generation oral cephalosporin antibiotic medicine होती है, जो कि ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया के लिए यूज़ की जाती है। यह medicine बैक्टीरियल सेल वॉल के सिंथेसिस को इनहिबिट करती है, मतलब उसको ग्रो नहीं करने देती है, जिसकी वजह से बैक्टीरिया ग्रो नहीं कर पाता है। इसके स्ट्रेंथ की बात करें तो यह एक ऐसी medicine है जो कि 100 एम जी, 200 एम जी में आती है, जिसे हम यूज़ करते हैं। यह tablet अलग अलग ब्रांड नेम से अवेलेबल है मार्केट में, जैसे जिफ़ी के नाम से आती है, सिफमा, सिफिक्स, ई टी सी और भी बहुत सारे ब्रांड्स हैं जो कि डिफरेंट नेम से अवेलेबल है मार्केट में। बट सारे डिफरेंट ब्रांड नेम्स के medicine का असर भी लगभग सेम ही होता है, इसलिए आप कोई भी ब्रांड यूज़ कर सकते हैं। अब इसके यूज़ के बारे में देखते हैं तो फ्रेंड्स, इसका जो यूज़ है वो बैक्टीरियल इन्फेक्शन में ही होता है, क्योंकि यह antibiotic है और इसका यूज़ हम निमोनिया में करते हैं। जैसे निमोनिया में आपके फेफड़े में बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है तो उसको ट्रीट करने के लिए इस tablet का यूज़ करते हैं। इसका यूज़ रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन में भी किया जाता है और जो रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन है कई प्रकार के हो सकते हैं। अभी आप समझिए कि अगर आपको आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम में, आपके फेफड़े में कोई इन्फेक्शन है तो वहाँ उस कंडीशन को ट्रीट करने के लिए हम इस medicine का यूज़ करते हैं। फेफड़े से रिलेटेड या ब्रोंकाई से रिलेटेड है या ब्रोंकियोल से रिलेटेड है, अगर यहाँ कोई भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन है तो वहाँ पे हम इस medicine का यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट यूज़ है टॉन्सिलाइटिस में। टॉन्सिलाइटिस में भी इसका यूज़ करते हैं। टॉन्सिल्स आपके गले में होते हैं, तो अगर कोई इन्फेक्शन होने वाला होता है तो टॉन्सिल्स में सबसे पहले इन्फेक्शन होता है, तो आपके गले में खराश आ सकती है, गले में दर्द हो सकता है और गले में सूजन हो सकता है। कोई भी चीज़ निगलने में आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो ऐसे कोई समस्या आ रही हो तो वो टॉन्सिलाइटिस का खतरा हो सकता है, तो आप उसमें Cefixime यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है ब्रोंकाइटिस। जैसे मैंने बताया कि रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन में इसका यूज़ करते हैं, तो जो आपकी ब्रोंकाइज है उसमें अगर इन्फ्लेमेशन है तो उसे ब्रोंकाइटिस बोलते हैं, तो यहाँ Cefixime का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है यूटीआई डिसीज़ में, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में, चाहे मेल हो या फीमेल में, किडनी से रिलेटेड यूरेथ्रा में कोई प्रॉब्लम है, कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, यूरिनरी ब्लैडर में कोई इन्फेक्शन है, तो वहाँ उस कंडीशन को ट्रीट करने के लिए Cefixime का यूज़ करते हैं। टेस्टिस इन्फ्लामेशन में भी इस tablet का यूज़ करते हैं। टेस्टिस इन्फ्लामेशन में पुरुषों के टेस्टिस में स्वेलिंग आ जाती है। इसी तरह वजाइनल डिस्चार्ज में भी इसका यूज़ किया जाता है। अब इसके डोज़ की बात करें तो जो अडल्ट डोज़ है वो है 200 सौ एम जी से 400 एम जी की tablet दी जाती है सुबह शाम खाने के बाद। और चाइल्ड की बात करें तो पर बॉडी वेट कैलकुलेट किया जाता है, तो पर बॉडी वेट 8 एम जी की medicine दे सकते हैं खाना खाने के बाद। अगर बच्चा छः महीने से कम है तो बिल्कुल ना दें।